नमस्टे फेंट्स वेलकम माई यूट्यूब चैनल फेंट्स मैंने अब कुछ LED के कलर और उनकी कुछ वोल्टेज यहां पर आपको मेंचिन कियें आप देख सकते हैं यह राउंड टेड़ वोल्ट से लेके चार वोल्ट के बीच में सब यह अलग-लग LED आप इसका स्क्रीन शोट ले सकते हैं तो जनरली हम 3 वोल्ट की एक LED का वोल्टेज माल लेते हैं वो ठीक उस पर वर्क करती है ना ज्यादा डिम होती है और ना ही ज्यादा बहुत शार्प लो होती है खराब नहीं होती मतलब ज्यादा वोल्टेज की वज़े से तो अगर हमारे पास बिल्कुल सही जान करीची है तो हमें इसकी डाटेश्ट से ही पता चलेगा जो मैनुफेक्चर उसको बनाता है पर जनरली इसकी 3V के आसपास एक बड़ी LED जो 5G होती है उसकी 3V होती है और जो करण्ट ये ये यूटलाइज करती है वह है 20mA इसका हम क्या यूज कर सकते हैं सपोस्कर आप इसे 3V या 4V तक देते हैं आप इसे उपरेट कर लेते हैं पर अगर आपको इसे 12V से उपरेट करना है या और इससे ज्यादा वोल्टेज से उपरेट करना है तो आप इसमें कितने ओम का रिस्टन्स लगाएंगे जिससे कि उसमें सेफली ये वर्क करें और ये जैसे 1W के रिस्टन्स आते हैं आप वाट या 1W या 2W तो कौन सा हमें रिस्टन्स में लगाना है तो वो रिस्टन्स भी हम उसकी जो वाटेज है वो भी हम कैल्गुरेट कर सकते हैं तो आप देखिए ये कुछ वोल्टेज है मैंने यहाँ पर एक ग्रीन एलेडी लिए तो सपोस्कर यह 1.924 वोल्ट तो इसको हम 3 वोल्ट ले लेते हैं और 20 मिलियम पर हम करन्ट लेंगे तो हम इस फॉमले को यूज करेंगे आप आप जानते है होम सलॉओं के वारे में इस तरीके से होम्सलो होता है so yasus की वैली और हम निकालते हैं तो वी अppenांगे होती है सो इस व्ल्रेंस लेंगे आप 12 वोंट उप उथाय जो इनपूर्ट देना चाहते हैं और व्ल्टेज आपकी जो LED की है वो थ्री वोल्ट है और ट्वंटी मिली अम्पेर वो करंट उटलाइज करती है तो इस होमले को यूज़ करके आप उस रिस्टिस की वैली को फाइंट आउट कर सकते हैं जो हम इसमें लगाएंगे तो यह सेफली वर्क करेंगे सपोस करिए यह आपने माइनस किया सो नाइन इसकी वैल्यू आ गई है तो आपको इसके आसफ़स जो भी वैल्यू मिलती है रिस्टिस की सपोस करिए आकस फोर सेवेंटी ओम है यह फोर एटी ओम कोई आपके पस अवेलेबल है तो आप यूटलाइज कर सकते हैं उसको और यह बिल्कुल ठीक वर्क करेगी तो देखिए सब्सक्राइब है तो अगर मैं इसकी पॉस्टिव लेग में रिस्टेंस लगा कर इसमें 12 देता हूं अदर्वाइस मैं डारेक्ट दूंगा 12 वोल्ट तो यह जल जाएगी खराब हो जाएगी पर्मेंटली तो मैं इसको करेक्ट करता हूं कि कुछ भी इसको प्राब्लम ने बिलकुल ठीक वर्क करेगी कि देखे यह 12 वोल्ट से अपरेट हो रही है और यह बिलकुल आपको सभी और कर रहे है हम इस तरह से कोई भी देर्स्टेंस अपना निकाल सकते हैं बेव करेगी तो दीखेर मैं वेट्री वोल्टेज आप को चेक कराया था हुआ है हमने पहले एक वीडियो में दिखाया था कि किस तरह से हम बैटरी पैक बना सकते हैं तो यह देखें 11.36 यह राउंड 12 वोल्ट इसमें जनरेट हो रहे हैं और इस 12 वोल्ट से हमने इस रेजिस्टेंस को यूज़ करके करना चाहते हैं तो आप फावर का फार्मला यूज़ कर लिए पावर इस इकल टू इंटू आई होता है तो आप वाटेज निकालना चाहते हैं अब आप क्या जो वोल्टेज डिफरेंस था इन दोनों का वो नाइन वोल्ट आया था और करन्ट आपके पास 20 मिली अंपियर था मिली अंपियर को आप अंपियर में करेंगे तो 1000 से डिवाइड करेंगे अब नाइन को 50 से डिवाइड कर लीजिए इसके लिए हम उपन नीचे 2 से मिल्टिप्लाई कर देते हैं तो 18 वाट आएगा और यह सिदा 100 से डिवाइड करके 0.18 वाट आजाएगा यनिकि 0.25 वाट से कम ही है तो पावर को पता लगाने के लिए आप यह हूआ यह उसकर सकते है आई हम आप यह नाइज कर सकते है